Hello students, आप सभी का स्वागत है JRFAdda channel पे। मैं हूं डॉक्टर प्रियंका गोदारा, आपके educator for CSIR NET life sciences. So guys, JRFAdda पे आपके लिए अवेलेबल है CSIR NET का complete course in life sciences and chemical sciences, जहां पे आपको अभी ज्वाइन करने पे 12 मंथ्स की वैलिडिटी मिल जाएगी at an offer price of 19,999 rupees. So guys, यहाँ पे आपको ABC तीनों पार्ट जो हैं आपके सिलेबस के वो कंप्लीट करवाए जाएंगे। क्लास जो है सब्जेक्ट एक्सपर्ट्स के द्वारा कंडक्ट करवाई जाएंगी। डाउट सपोर्ट के अंदर अपने डाउट्स पूछ सकते हैं और साथ में PDF form में आपको सारे नोट्स मिल जाएंगे। अगर आप ज्वाइन करना चाहें तो JRFAdda की वेबसाइट पे जाके JRFAdda app को डाउनलोड करेंगे। ऐप डाउनलोड करने के बाद में यहाँ आप अपना जो स्टडी ग्रुप है वो चूज़ कर सकते हैं। इसके बाद अपना कोर्स चूज़ करके और आप एनरोलमेंट करवा सकते हैं, जिसके बाद आपको कोर्स का एक्सेस मिल जाएगा। सो गाइज, आज हम क्योंकि आपका एग्ज़ाम बिल्कुल पास आ गया है तो कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के जो आए हुए आपके हैं genetics के ऊपर बेस्ड, वो मैं आपको आज करवाने वाली हूँ। जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन है ये वाला, और आज जो मैंने क्वेश्चंस लिए हैं वो जेनेटिक मार्कर्स के ऊपर बेस्ड हैं। So this is the first question. Let's read the question. Polymorphic DNA sequences are used for molecular identification. Okay, short tandem repeats STRs. Short tandem repeats क्या होता है? जो कुछ पर्टिकुलर सीक्वेंस है उसके जगह जगह पे रिपीट्स प्रेजेंट होते हैं हमारे DNA के अंदर, उन्हें हम शॉर्ट टेंडम रिपीट्स कहते हैं। Single nucleotide polymorphism which is SNP. So guys, काफ़ी सारे न्यूक्लियोटाइड्स जो अटैच होते हैं उसके अंदर कुछ पर्टिकुलर, अगर दो इंडिविजुअल्स को हम कंपेयर करें तो कोई कोई एक आधा जो न्यूक्लियोटाइड है वो डिफरेंट अलग अलग इंडिविजुअल्स के अंदर मिलता है, उसी को क्या कहते हैं? SNP। मतलब कोई एक न्यूक्लियोटाइड के अंदर चेंज हो दो डिफरेंट इंडिविजुअल्स के अंदर। Okay, and then autosomal STRs और माइटोकॉन्ड्रियल सिंगल न्यूक्लियोटाइड पॉलीमॉर्फिज्म और वाई लिंक्ड STRs, ये चार इन्होंने कैरेक्टर्स दिए हैं जिनके ऊपर बेस हमको कुछ चीज़ें आइडेंटिफाई करनी है। सो STR किन किन का दिया है इन्होंने, ये 4 individuals related to each other representing parents and their 2 children. So यहाँ पे ये एक फैमिली का जेनेटिक मार्कर्स का पूरा का पूरा हमारे पास में एक लेआउट है, जिसके अंदर कौन कौन इंक्लूड है, पेरेंट्स हैं, दो इंडिविजुअल हैं जो कि कौन है, पेरेंट्स हैं, और इनके दो किड्स हैं। Okay, so now we have to identify based on the above data, identify the individuals representing the two parents. So हमें टू पेरेंट्स का यहाँ पे पता लगाना है। So अब हम कोशिश करते हैं कि पेरेंट्स कौन कौन से हैं और किड्स कौन कौन से हैं, कौन सा बॉय गर्ल, ये सब चीज़ें आप कैसे आइडेंटिफाई कर सकते हो, ये चीज़ें हम यहाँ पे अभी देखने वाले हैं।
सो यहाँ पे चार इंडिविजुअल्स हैं, देखिए ए, बी, सी और डी। हमें पता लगाना है इसमें से फादर, मदर और सिस्टर और ब्रदर कौन कौन से हैं, इनके दो बच्चे कौन से हैं और पेरेंट्स कौन से हैं। हमारे पास में क्या क्या है, autosomal SNP single nucleotide polymorphism दिया है और autosomal STR short tandem repeats दी है, मतलब ये ऑटोसोम्स के ऊपर प्रेजेंट है। जैसा कि हमें पता है हमारे जो सेल हैं उसके अंदर किस किस तरह के क्रोमोसोम्स प्रेजेंट होते हैं, ऑटोसोम्स होते हैं और कुछ सेक्स क्रोमोसोम्स होते हैं, राइट। तो एक्स एंड वाई क्या होते हैं, सेक्स क्रोमोसोम्स, और उसके अलावा माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए भी प्रेजेंट होता है। सो माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए के अंदर भी हमें क्या दिया है, यहाँ पे सिंगल न्यूक्लियोटाइड पॉलीमॉर्फिक ट्रेट्स यहाँ पे दिए हैं और यहाँ पे हमें दिया है एक Y linked STR short tandem repeat. So अब हम यहाँ पे शुरू करते हैं कि आप किस तरह से आइडेंटिफाई करोगे। नाउ जैसे हम सभी को पता है वाई लिंक्ड बहुत ही इजी हिंट यहाँ पे हमारे पास है। वाई लिंक्ड अगर कोई भी हमारे पास STR है तो वो किस में प्रेजेंट होगा, वो सिर्फ मेल्स के अंदर प्रेजेंट होगा। तो क्या हम ये बात कह सकते हैं कि इंडिविजुअल ए और बी दोनों क्या है, ये दोनों मेल्स हैं, right. So they are the father and son. ये चीज हमें यहाँ से पता लग गई कि ये दोनों मेल्स हैं। Okay, now coming to mitochondrial DNA. Mitochondrial DNA हमेशा अपने किड्स को कौन कंट्रीब्यूट करके जाता है? माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए किड्स को कौन कंट्रीब्यूट करेगा? मदर। किड्स में कहाँ से आएगा? मदर से। मदर अपना माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए किसको पास ऑन करेगी? किड्स को। फादर का सिर्फ जो है वो न्यूक्लियस आता है, मतलब उनका सिर्फ मतलब जो क्रोमोसोम्स हैं वो सिर्फ उनके आते हैं, ओके। और जो बाकी का जो माइटोकॉन्ड्रिया वाला जो भी हमारे पास डीएनए है वो मदर कंट्रीब्यूट करेगी। ओके, सो यहाँ पे हम देखते हैं कि माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए की अगर हम बात करें तो ये वाला जो एक सिंगल न्यूक्लियोटाइड पॉलीमॉर्फिज्म है ये ए, बी, सी और डी चारों के अंदर सेम है, तो इससे हम कुछ कंक्लूजन पता नहीं लगा सकते। लेकिन SNP 2 पे आइए एक बार, सिंगल न्यूक्लियोटाइड पॉलीमॉर्फिज्म 2 का जो ट्रेट है इस एक इंडिविजुअल का डिफरेंट है और इन तीन का बिल्कुल सेम है। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि ये जो तीनों इंडिविजुअल्स हैं ये कौन हैं? इनमें एक तो है मदर और दो किड्स। तो अब हमें ये पता लग गया कि जो इंडिविजुअल ए है वो कौन है? फादर। ये कंक्लूजन यहाँ से निकल के आ गया। और क्योंकि ये फादर है और तो दूसरा मेल कौन होगा? ये वाला, ये कौन है? सन। सो यहाँ से हमें फादर और सन का तो पता लग गया। अब सी और डी जो है ये कौन है? मदर और डॉटर है।
राइट। सो यहाँ पे अब हम आते हैं STR autosomal पे। ओके, now autosomal STR, हम SNP और STR दोनों हैं, यहाँ पे देखते हैं एक बार। Now autosomal SNP एक बार देखें, यहाँ पर फादर है इंडिविजुअल ए और इनका जो सिंगल न्यूक्लियोटाइड पॉलीमॉर्फिज्म हम देख रहे हैं वो क्या है, ये वाला C और C है, जबकि इंडिविजुअल बी के अंदर क्या प्रेजेंट है, C और जी। नाउ ये किसका है, सन का। Now obviously इस सन के पास एक जी है जो कि फादर के पास तो है नहीं, राइट। सो ये कहाँ से आया होगा, अगर फादर के पास ये जी नहीं है तो ये कहाँ से आया होगा, ये आया होगा मदर से, राइट। सो यहाँ पे जो इंडिविजुअल सी और डी हैं उनमें सिर्फ इसी वाले एक केस के अंदर यहाँ पे ये जी प्रेजेंट है, तो ये इन्होंने किसने, मदर ने यहाँ कंट्रीब्यूट किया होगा। सो हम कह सकते हैं इंडिविजुअल सी जो है वो कौन है, मदर, और इंडिविजुअल डी जो है वो कौन है, डॉटर है, ठीक है ना। सो इस तरह से हम इजीली पता लगा सकते हैं। सो इस तरह के क्वेश्चन से डरना नहीं है, उसको आप थोड़ा डिटेल में अंदर देखोगे जा करके तो आप आराम से इन चीज़ों को आइडेंटिफाई करके इस तरह के क्वेश्चंस को कर सकते हैं। Okay, so this is all about this. Now यहाँ पे आगे इसको आइडेंटिफाई कर लेते हैं। इंडिविजुअल्स ए एंड डी, हमें पूछा क्या गया था कि यहाँ पे दो पेरेंट्स पूछा गया था कौन कौन से हैं, तो पेरेंट्स कौन कौन से हैं, फादर है ए और मदर है C. So A and C हमारा आंसर होगा। तो यहाँ पे जो इंडिविजुअल ए एंड सी, आपका ऑप्शन बी बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट है। सो आपका आंसर हो गया A and C. So guys इस तरह के क्वेश्चंस आएंगे, इनको आइडेंटिफाई करना ही बहुत आसान है। सो इस तरह के जनरली सी सेक्शन के अंदर क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो इन क्वेश्चंस को आपको ज़रूर लेना है। नाउ एक और हम एग्जाम्पल देख लेते हैं। Which one of the following DNA markers can be used to distinguish between homozygote and heterozygote? So guys, homozygote क्या है और heterozygote क्या है? Now homozygotes कौन होते हैं? Homozygotes वो होते हैं जिनके पास में जो दोनों के दोनों क्रोमोसोम्स हैं वो बिल्कुल सेम हो, और heterozygote कौन होते हैं जिनके पास जो दो क्रोमोसोम्स हैं, ठीक है, इनके ऊपर जो पर्टिकुलर कोई भी ट्रेट्स हैं वो डिफरेंट डिफरेंट प्रेजेंट हो, मतलब सेम जीन होगा बट अलील्स डिफरेंट हो सकते हैं, राइट। अलील्स हो सकते हैं इन दोनों के ऊपर, जैसे अगर ये वाला डोमिनेंट है तो सपोज ये वाला रेसेसिव है, और इसी तरह के और जीन्स के सीक्वेंस भी यहाँ पे प्रेजेंट हो सकते हैं। तो ये तो हो गया कौन, हीट्रोजाइगोट।
और होमोजाइगोट कौन होगा? जिसके पास एग्जैक्टली सेम क्रोमोसोम होंगे दोनों के दोनों, they will be called as homozygote. अब इसका हम कैसे पता लगा सकते हैं? सो गाइज ये कुछ टेक्निक्स हैं, ओके, RAPD, AFLP, RFLP और ISSR। Now इनको आइडेंटिफाई करने के लिए क्या हम देख सकते हैं, सपोज ये आपका DNA है, ठीक है, ये दूसरा वाला DNA है। नाउ इसके अंदर जो टेक्निक हम जनरली यूज़ करते हैं वो RFLP use करते हैं, और वो किस तरह से यूज़ करते हैं देखिए, RFLP क्या है? Restriction fragment length polymorphism, restriction fragment length polymorphism. Okay, now कुछ रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स होते हैं, कुछ एंडोन्यूक्लियस एंजाइम्स होते हैं जिनका काम क्या होता है, स्पेसिफिक साइट पे कट करना। स्पेसिफिक साइट के ऊपर ये क्या करते हैं, कट करते हैं। कौन? Restriction endonuclease enzymes. Endonuclease जैसे हमें पता है DNA के बीच में कट करता है। सो इस तरह के जो एंजाइम्स हैं वो हम लेके आएंगे और उनसे हम इन पर्टिकुलर सेल्स को ट्रीट करवा देंगे। तो अब क्या होगा, जब हम इनको ट्रीट करवाएंगे, ओके, तो जगह जगह पे यहाँ पे क्या है, ये कट्स हो जाएंगे। यहाँ पे कट हो गया, सपोज कई जगह पे यहाँ पे कट हो जाएगा, ओके, इस तरह से ये कट कर देगा DNA को। नाउ जब DNA आपका कट होगा उसके बाद में हम क्या करेंगे, इसको हम इसको जो है इसका PCR run करेंगे, ओके, और PCR run करके इसको इलेक्ट्रोफोरेसिस पे हम देखेंगे, इलेक्ट्रोफोरेसिस पे हम देखेंगे तो इसके अंदर हम बैंडिंग पैटर्न चेक करेंगे। ओके, बैंडिंग पैटर्न अगर जो है अलग अलग फ्रेगमेंट साइजेस के ज़्यादा फ्रेगमेंट्स हमारे पास आए जो हमने सोचे थे, तो इसका मतलब ये जो दोनों हैं क्या हैं, हीट्रोजाइगॉट्स हैं, मतलब दोनों डिफरेंट क्रोमोसोम के मतलब डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स हैं, इनके अंदर अलील्स प्रेजेंट हैं, okay, but they are not homozygous, वो क्या है, हीट्रोजाइगस है, ओके। और अगर उसके अंदर दूसरा वाला केस हुआ, अगर कम बैंड्स बने, ठीक है, या फिर ज़्यादा मोटे बैंड्स बने, तो इसका मतलब अगर जैसे ये वाली कंडीशन है तो इसमें डिफरेंट रेस्ट्रिक्शन साइट यहाँ पे अगर प्रेजेंट है, so these are heterozygotes, okay. Now homozygotes के अंदर क्या होगा, होमोजाइगोट्स के अंदर बिल्कुल सेम जगह पे दोनों के अंदर कट लगेगा। अगर इसमें इन जगहों पे कट लगा है तो इस वाले में भी यहीं पर ही कट लगेगा, ओके। तो that basically means कि दोनों क्या है, होमोजाइगोट हैं, होमोजाइगस हैं दोनों के दोनों, ओके। सो इस कंडीशन में हमारे पास में जो डीएनए के बैंड्स आएंगे तो वो क्या होंगे, कम होंगे और वो थिक बैंड्स बनेंगे, ज़्यादा इंटेंस बैंड्स बनेंगे, छोटे छोटे कई सारे बैंड्स अलग अलग साइजेस के नहीं बनेंगे। सो ये चीज़ हम किससे आइडेंटिफाई कर सकते हैं, RFLP से। So this is how we can identify कि होमोजाइगोट है या फिर हीट्रोजाइगोट है कोई भी DNA using their DNA markers. Okay, so these are the few questions related to genetics, जिसके अंदर हमने अभी देखा कि जो हमारे जेनेटिक मार्कर्स हैं उसको यूज़ करके हम किस तरह से जो जीन्स हैं उनके बारे में जान सकते हैं, उनकी स्टडी कर सकते हैं। सो गाइज, अगर आप ज़्यादा डिटेल में हमसे पूरा कंप्लीट कोर्स करना चाहते हैं तो आप हमें ज्वाइन कर सकते हैं। JRF अड्डा की वेबसाइट पे जाएं और JRF अड्डा की ऐप को डाउनलोड करें। यहाँ अभी ज्वाइन करने पे आपको 12 मंथ्स की वैलिडिटी मिल जाएगी और जो कि अवेलेबल है at an offer price of 19,999। So that is all about this class. Thank you.